दोस्तों canva में gradient text कैसे क्रिएट किया जाता है आज की इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूं। लास्ट video में मैंने canva कैसे इस्तेमाल करना है इसके बारे में बताया था आपको। तो चलिए आज इस video में सीख लेते हैं कि आप कैसे canva में एक gradient text क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि एक ही टेक्स्ट में कई अलग अलग टाइप के कलर कैसे हम डाल सकते हैं और ये कैसे क्रिएट किया जाता है। वैसे एक चीज़ बता दूं कि canva में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि आप उसको क्लिक करके gradient text क्रिएट कर पाओगे, आपको मैनुअली क्रिएट करना पड़ेगा। उसके लिए आपको एक आसान सी ट्रिक इस्तेमाल करनी होगी जो कि इस video में मैं आपको अभी बताने वाला हूं। तो चलिए कंप्यूटर की स्क्रीन पर चलते हैं और आपको वहीं पर मैं बताऊंगा कि canva में कैसे आप gradient text इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे पहले एक बात बता दूं कि अगर video पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना। canva की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, अगर आप canva को सीखना चाहते हो और कुछ अमेजिंग चीज़ें canva के साथ करना चाहते हो तो प्लेलिस्ट जरूर चेकआउट करना। चलिए चलते कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो चलिए मैं आपको अभी बताता हूं कि canva में आप gradient text कैसे क्रिएट कर सकते हैं। देखो बहुत आसान है, अगर आप सीख जाओगे तो बहुत ईजी है, ठीक है, लेकिन दो पेज पे काम करना पड़ेगा, एक पेज पे कभी क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो चलिए मैं पूरा प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं क्रिएट डिज़ाइन पे क्लिक करता हूँ। आप जो भी अपनी डिज़ाइन लेना चाहते हो ले सकते हो। मैं यूट्यूब थंबनेल पे कर देता हूँ। तो चलिए मैंने यूट्यूब थंबनेल की एक साइज़ ले ली, आप अपने हिसाब से अपनी एक साइज़ ले लेना, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ये एलिमेंट है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार पे क्लिक करना है ग्रेडियंट, ठीक है। तो सिंपली जैसे ही सर्च करेंगे एक ग्रेडियंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ग्राफिक के अंदर। इसको सिंपली क्लिक करना है और इसको यहाँ पे लाके पूरे पे अप्लाई कर देना है। जो हमारा ये डिज़ाइन है इसके पूरे के ऊपर ये अप्लाई कर देना है इस तरीके से, ठीक है। तो ये अप्लाई हो चुका है। अब सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखिए, ठीक है, जो ये हमने अप्लाई किया यही हमारा ग्रेडियंट का कलर रहने वाला है। तो इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर दो कलर देखने को मिलेंगे आपको। तो सिंपली आप फर्स्ट कलर कौन सा रखना चाहते हो वो आप सेलेक्ट कर लीजिए और सेकंड नंबर पे कौन कौन सा इधर कौन सा रखना चाहते हो, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ पे एक कलर चेंज करता हूँ, पिंक करता हूँ, ठीक है। तो चलिए मैंने उस साइड में पिंक कलर कर लिया है और इस साइड में मैं ब्लू कलर कर देता हूँ, ठीक है। तो चलिए इस साइड वाले कलर को मैं सेलेक्ट करता हूँ और वापस यहाँ से मैं इसको ब्लू कर देता हूँ, ठीक है, ये वाला कलर कर देते हैं। तो अभी हमारा ये, ठीक है, ग्रेडियंट का कलर, बैकग्राउंड कलर है वो बन चुका है। अब हमें लेना है टेक्स्ट, ठीक है, जिस टेक्स्ट के ऊपर हम ग्रेडियंट अप्लाई करना चाहते हैं टेक्स्ट मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और यहाँ पे मैं अपना जो टेक्स्ट लिखना चाहता हूँ वो लिख देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर canva प्रो लिख दिया है और इसको मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको दिखाई दे और इसका जो फॉन्ट है वो चेंज कर लेते हैं हम, एक अच्छा फॉन्ट रख लेते हैं, ठीक है। तो ये वाला फॉन्ट मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है और इसको फिर से बड़ा कर लेते हैं एक बार। तो ये मैंने यहाँ पे कर लिया। इस तरीके से आपको इसको ठीक है बना देना है और बनाने के बाद अब आपको क्या करना है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले तो इसको ये एडजस्ट रहने देते।
ये जो हमने लिया है इसको जहाँ कहीं पर भी आप एडजस्ट मतलब फुल आप साइज़ में रखिए, ठीक है, ताकि ये इसकी जो क्वालिटी है वो बेटर बने। तो इतना करने के बाद इसका जो कलर है, टेक्स्ट जो भी आपका है उसका कलर हमेशा व्हाइट रखना है आपको, ठीक है, तभी ग्रेडियंट अप्लाई होगा। ऐसा नहीं है कि आप कोई इस तरीके का कलर रख लो, ठीक है, ऐसा ऐसा कोई कलर नहीं चलेगा, आपको हमेशा व्हाइट कलर ही अप्लाई करना है। अब ये दो चीज़ें हो चुकी हैं। अब मुझे एक चीज़ और करनी है, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो ये ट्रांसपेरेंसी है इसके ऊपर क्लिक करके इसको आपको चालीस परसेंट पर ला देना है, ठीक है। चालीस परसेंट के आसपास आपको रखना है इसको, ताकि ये अच्छे से विजिबल हो सके। तो मैंने चालीस परसेंट के आसपास रख लिया। अब क्या करेंगे, इसको डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो सिंपली हमें डाउनलोड करना है। देखो अभी अप्लाई नहीं हुआ है, मुझे पता है, और इसकी जो क्वालिटी है उसको आपको थोड़ा बेटर ही रखना है ताकि अच्छा दिखाई दे, और सिंपली डाउनलोड कर लेना है आपको। तो हमारी डिज़ाइन है वो डाउनलोड हो चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाली हमारी डिज़ाइन है वो डाउनलोड हो चुकी है। अब मैं क्या करूँगा, इसको ग्रेडियंट में बदलना है तो सबसे पहले तो इस पर काम अब हम करेंगे नहीं, क्योंकि ठीक है मैं इसको हटा देता हूँ पेज को, और ये सेकंड वाला पेज, ठीक है, इस पेज पे अब मैं काम करके दिखाता हूँ। तो मैंने बोला था कि दो पेज पे आपको काम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले आपको बैकग्राउंड का जो भी आपका कलर है या फिर आपकी जो भी डिज़ाइन है जिस पे आप वो जो टेक्स्ट लिखा है उसको ग्रेडियंट में अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, अपलोड फाइल पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से आपके, ठीक है, कंप्यूटर से आप जहाँ कहीं पर भी आपकी लोकेशन है वहाँ से इसको अपलोड कर लीजिए canva में। उसके बाद इसको यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, वरना आप छोटे कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने बड़ा कर दिया है और अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एडिट पे क्लिक करूँगा, ठीक है। इमेज को मैंने लिया है, एडिट पे क्लिक किया है और यहाँ पे ये जो बैकग्राउंड रिमूवर है इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर दूंगा। तो जैसे ही बैकग्राउंड रिमूवर के ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ये टेक्स्ट है वो, ठीक है, इसका बैकग्राउंड हट जाएगा। तो यहाँ पे ये टेक्स्ट का बैकग्राउंड हट गया है, लेकिन आप देख सकते हो एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये इतना ज़्यादा अच्छे से नहीं दिखाई दे रहा है ग्रेडियंट। लेकिन अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एडजस्ट पे क्लिक करना है सिंपली, और यहाँ पे आपको थोड़ा सा ब्राइटनेस है इसको कम कर देना है, ठीक है, इस तरीके से, तो ये अच्छे से दिखाई देगा। यहाँ पे जो ये सैचुरेशन है इसको आपको पूरा बढ़ा देना है ताकि ये अच्छे से विजिबल हो सके, ठीक है। और आप कॉन्ट्रास्ट को भी थोड़ा सा बढ़ा सकते हो ताकि ये अच्छा दिखाई दे। देख लो, जितना आप बढ़ाओगे उतना अच्छे से ये काम करेगा। और यहाँ पे एक चीज़ और है, यहाँ पे ये जो वाइब्रेशन है इसको भी आपको थोड़ा बढ़ा देना ताकि ये और ज़्यादा बेटर दिखाई दे, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो हमारा ग्रेडियंट टेक्स्ट है वो क्रिएट हो चुका है। मैं इसको चाहूँ तो छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ, देखो, ठीक है, जहाँ कहीं पर भी लगाना चाहूँ लगा सकता हूँ। तो इस तरीके से आप एक ग्रेडियंट टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हैं canva के अंदर। और कलर कैसे चेंज करना है, कौन सा कलर कैसे रखना है, मैंने सब कुछ आपको इस video में बता दिया है।
तो दोस्तों अब आपने इस video में सीख लिया है कि canva में आप कैसे एक ग्रेडियंट टेक्स्ट क्रिएट कर सकते हैं। थोड़ा इजी तरीका था और जितना हो सके मैंने इजी तरीके में आपको बताने की कोशिश की है। उम्मीद है आपको ये video पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो अब एक लाइक कर दीजिए और canva से रिलेटेड और चीज़ें सीखना चाहते हो तो ट्यूटोरियल video बन रहे हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, जाकर चेकआउट जरूर कर लेना। चलिए आज की video में इतना ही, मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग video के साथ। तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।